हाँ, अब 10 बज गए हैं। अगर आप नोटिस करते हैं कि हम हमेशा आपसे कहते हैं कि 10 बजे से पहले ट्रेड मत लीजिएगा, उसका लॉजिक अब आप समझ गए होंगे कि हमें टाइम चाहिए होता है कि स्टार्टिंग में जितना भी मूवमेंट होना होता है, जितने भी रॉ ट्रेड्स होते हैं सारे के सारे एग्जीक्यूट हो जाए, जिस जिसका Stop Loss हिट होना होता हो जाए, उसके बाद मार्केट थोड़ा सा पेशेंसली काम करना शुरू कर देती है। और एक अच्छी बात एक और भी है कि हमें ये पता चल जाता है कि हमें सपोर्ट कहाँ मिल रहा है 10 बजे तक। तो नोटिस करें, हमने यही सोचा था कि 380 से लेकर 360 के बीच में हमारा अगर ये बाउंस बैक होता है तो वहाँ से हम बाय करेंगे, तो अब हमारा Stop Loss छोटा हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास जो बाय बना वो यहाँ बना। अब नीचे नोटिस करेंगे बैंक निफ्टी के बारे में। बैंक निफ्टी देखिए ऑलमोस्ट उसी लेवल पे 480 के अराउंड से लेके 500 के बीच में सपोर्ट बनाया और राइज करना शुरू किया। अब ये पार्ट तो हो गया कि सपोर्ट लेना शुरू कर दिया है और देखिए राइज भी होता जा रहा है, तो आपका Stop Loss कहाँ बनेगा, इस जो रेड कैंडल है इसके नीचे बन जाएगा। That will be coming around 460, तो 40 पॉइंट का Stop Loss बना। उसके बाद में अगर आप नोटिस करेंगे, अब वापस से ओपन इंटरेस्ट पे जाके चेक करते हैं ऑप्शन चेन के ऊपर, तो यहाँ पर आप नोटिस करेंगे कि लगातार अब बिल्डअप हो रहा है, which means market is positive. और इधर ही हम बैंक निफ्टी को चेक करते हैं तो यहाँ भी मार्केट में सारा सारा पॉजिटिविटी है। और इधर चेक करते हैं अगर कॉल की तरफ, कॉल की तरफ अनवाइंडिंग हो रहा है, which means market के राइज होने के चांस ज़्यादा हैं। अब देखिए, अगर आपने इतना वेट किया है और इसके बाद भी अगर आपके Stop Loss होते हैं या आपको थोड़ा सा लॉस मिलता है तो बिल्कुल परवाह मत कीजिएगा, because ये वाला मेथड आपको ऑलमोस्ट मैं कहूँगा 85 to 90% of the time आपको प्रॉफिट प्रोवाइड करेगा। बहुत कम ऐसा टाइम होता है जब आपको लॉस मिलता है, लेकिन बिना लॉस के कभी कुछ नहीं होगा। तो आज के बाद याद रखिएगा कि 10 बजे से पहले, 9:45 से पहले तो बिल्कुल ट्रेड ना लें, कोशिश करें उसके बाद ही आप ट्रेड देखना शुरू करें। उससे पहले सारे सारे ऑप्शन चेन, अपने सपोर्ट लेवल्स 15 मिनट पे, हाफ एन आवर पे, 1 आवर पे, जो भी आपको लगे उस बेसिस पे आप ट्रेड चेक कीजिएगा। अब यहाँ पे आपके जो Stop Loss बनेंगे, यहाँ पर बनेगा आपका 480 का, और इधर अगर आप चेक करते हैं तो ये Stop Loss आपका बन जाएगा 370 का, तो which will be very low as compare to the previous one. आप 20-20 10-10 पॉइंट पे अपना Stop Loss रख के अच्छा सा कमाई कर सकते हैं। तो गाइज अभी हम और वेट करेंगे और जैसे ये ब्रेकआउट करता है 420 को, तो आगे का जो टारगेट रहेगा वो 500 का आराम से हो जाएगा। So that will be for now till 10:10।